क्या आपको कान और जब्डे से एक साथ दर्द का अनुभव अकसर होता है अगर हाँ तो ये कई रीजन्स की चलते होता है ऐसे में आपको इस समस्या को नजर अंदास बिल्कुल नहीं करना चाहिए क्योंगी ये परिश्वानी गंभीर सिच्वेशन्स के वज़ा भी हो सकती ह इसके इलावा इसकी वज़ा से शरीर के अन्य इसों में धी दर्द हो सकता है आएये आपको बताते हैं कि इसके रीजन्स क्या हो सकते हैं अकशर दातों में होने वाली प्रीशवानी के कारण आपके कान और जब्ड़े में दर्थ हो सकता है गधर आपने इस प्रीश वान्यों की व़ज़ा का समय से करवाय当 तो यह आपके कान और जब्रों में infection तक दे सकता है और इससे बचाव के लिए आपको क्या क्या करना चाहिए तो चली वो बताते हैं कान और जब्रों में एक साथ दर्थ होने पर नर्म आहार का सेवन करें च्वेंगम का सेवन ना करें अपने कान में pen या pencil जैसी नुकीले चीज़े ना डाले आराम करें और अपने जब्रे को आराम दे जब्रे पर गर्म या ठंडे पानी से सिकाई करें जादा ना बोले धीरे धीरे अपना मूँ खोले स्ट्रेस से बचने की कोशिश करें डेली ब्रश करें और अच्छा खाना ले दातों की देख भाल करें और मूँ में बैक्तिरिया पन अपने ना दे इस वीडियो में फिला लखना ही ऐसी ही तमाम च्छानकारियों के लिए बोल स्काय को सब्सक्राइब करना ना भुड़े